गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम क्लास टेंथ की हिंदी की वर्कशीट करेंगे रचनात्मक लेखन। वर्कशीट नंबर है सिक्सटी सिक्स और आज की डेट है दस जनवरी। शुरू करते हैं आज की वर्कशीट को। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं, शरद ऋतु यानी सर्दी का मौसम अपने चरम पर है। हम सभी अपने अपने तरीके से इसका आनंद लेते हैं। कुछ परेशानियाँ भी होती हैं और कुछ मज़ा भी आता है। आइए जाड़े के मौसम के अपने अपने अनुभवों को हम साझा करें। ठीक है तो हमसे एक्चुअली पूछा गया है, जो सर्दी का मौसम होता है उसमें हमारे क्या क्या अनुभव हैं, यानी हम किस किस तरीके से सर्दी के मौसम को व्यतीत करते हैं। ठीक है, क्या क्या काम करते हैं, किस किस तरीके से इंजॉय करते हैं, वो सब चीज़ें हमें इसमें लिखनी है, हमें बताना है। देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। आप सर्दी का मौसम के अपने अनुभवों को एक अनुच्छेद के रूप में लिखिए, यानी जो भी अनुभव है आपके सर्दी के मौसम को लेकर, आप कहाँ जाते हैं घूमने, क्या क्या खाते हैं, क्या क्या पीते हैं, किस किस तरीके से कहाँ पर अपना समय व्यतीत करते हैं, वो सब एक अनुच्छेद के रूप में आपको यहाँ पर लिखना है। ठीक है, और दूसरा क्वेश्चन है हमारा, नववर्ष 2022 के आगमन का स्वागत आपने कैसे किया, इसका वर्णन करते हुए मित्र को पत्र लिखिए। यहाँ पर क्या कह रहा है, हमसे पत्र लिखवा रहा है। पत्र में क्या लिखना है, अपने मित्र को पत्र लिखना है, उसमें बताना है कि आपने नव वर्ष जो 2022 है उसका स्वागत कैसे किया। तो अब हम इन दोनों क्वेश्चन का आंसर एक बार लिख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है, आप सर्दी का मौसम के अपने अनुभवों को एक अनुच्छेद के रूप में लिखिए। ठीक है, तो आप अपने अनुभव कुछ और भी लिख सकते हैं इसके अंदर, इस वाले अनुच्छेद के अंदर आपके जो जो भी जो जो भी आप करते हैं सर्दी के मौसम में, जहाँ जाते हैं, जो खाते हैं, जो पीते हैं, जो भी अनुभव है आप इसमें अपनी तरफ से कुछ और भी लिख देना। ठीक है, कुछ मैंने लिखा है तो एक बार हम देख लेते हैं। सबसे पहले आपको इसका एक टॉपिक लिखना है इस तरीके से, सर्दी के मौसम में मेरे अनुभव। उसके बाद आप यहाँ से लिखना शुरू करेंगे। सर्दी का मौसम साल का सबसे ठंडा चरण होता है, जो दिसंबर में शुरू होता है और मार्च में ख़त्म होता है। मुझे सर्दी का मौसम बहुत पसंद है, क्योंकि सर्दियां आते ही मैं अपने परिवार के साथ पहाड़ों पर घूमने जाता हूं। पहाड़ी क्षेत्र बर्फ़ की सफ़ेद मोटी चादर से ढक जाते हैं, जो बहुत ही सुंदर लगते हैं। इस बार भी हम शिमला घूमने गए थे। मुझे सर्दी के मौसम में पहाड़ों पर गिरने वाली बर्फ़ बहुत पसंद है तथा गर्मा-गर्म गाजर का हलवा, मूंगफली और गर्मा-गर्म गुलाब जामुन सर्दी के मौसम को और भी सुहावना बना देते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसमें और कुछ भी इसमें जोड़ सकते हो, ऐड कर सकते हो इस वाले अनुच्छेद में। ये अपनी तरफ से लिखना है, यहाँ पर इतना मैंने लिखा है, उसके बाद आप भी इसमें कुछ और अपना ऐड कर सकते हो अपनी तरफ से। ठीक है, जो भी आप चाहो। तो ये हमारा पहले क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा इस तरीके से ये वाला। ठीक है, अब देखेंगे हम हमारा सेकेंड क्वेश्चन। सेकेंड क्वेश्चन था, इसमें हमसे पूछा गया है, नववर्ष 2022 के आगमन का स्वागत आपने कैसे किया, इसका वर्णन करते हुए मित्र को पत्र लिखिए। ठीक है, तो पत्र में सबसे पहले क्या लिखना है हमें, इसमें हमें लिखना है पता। ठीक है, किसका, अपने मित्र का पता। जैसे कि मॉडल टाउन दिल्ली, आप जो जिस भी मित्र को लिख रहे हो इस तरीके से उसका यहाँ पर पता लिखेंगे। उसके बाद दिनांक लिखेंगे और उसके बाद लिखेंगे प्रिय मित्र और उसका नाम, जो भी नाम है आप यहाँ पर नाम लिखेंगे। उसके बाद मधुर स्नेह, ठीक है, या फिर सादर नमस्कार, आप कुछ भी लिख सकते हो। उसके बाद इतना लिखने के बाद आपको यहाँ पर लिखना है, सबसे पहले तुम्हें और तुम्हारे पूरे परिवार को मेरी तरफ से नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ। इस नववर्ष में तुम्हारी सारी मनोकामनाएँ पूरी हों। आशा करता हूँ तुम अपने परिवार के साथ कुशल पूर्वक होगे। मैं भी यहाँ कुशल पूर्वक हूँ। हमने इस वर्ष नववर्ष का स्वागत बहुत ही अलग अंदाज में किया। इस बार कोरोना महामारी की वजह से हम बाहर नहीं गए, बल्कि रात को बारह बजते ही हमने केक काटा और एक दूसरे को मिठाई वितरित की। नए साल की सुबह उठकर, सुबह जल्दी उठकर योग और प्राणायाम किया और तथा रोज़ सुबह उठकर योग और प्राणायाम करने और अपने स्वास्थ्य के प्रति सजग रहने का प्रण लिया तथा कोरोना जैसी महामारी से बचाव के लिए घर से बाहर निकलने पर मुंह पर मास्क लगाने, सामाजिक दूरी बनाए रखने और हाथों को बार बार साफ पानी से धुलने का भी प्रण हमने लिया इस बारे नववर्ष पर। आप भी पत्र लिखकर ज़रूर बताना कि आपने नववर्ष का स्वागत कैसे किया और इस वर्ष का, इस वर्ष क्या प्रण लिया। ठीक है, अपने मित्र से यह भी पूछना है। उसके बाद अंत में लिखेंगे एक बार फिर से नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं और यहाँ पर लिखेंगे तुम्हारा मित्र और यहाँ क्या कहेगा, यानी अपना अपना नाम यहाँ पर लिख देंगे। ठीक है, तो इस तरीके से हम पत्र को लिखेंगे। एक बार फिर से दिखा देता हूँ पत्र को किस तरीके से लिखना। सबसे पहले यहाँ पर एक मिनट, सबसे पहले सबसे ऊपर पता लिखना है। ठीक है, पता किसका लिखना है, जिस वाले मित्र को हम आ, पत्र लिख रहे हैं उसका पता लिखना है। उसके बाद दिनांक लिखनी है। ठीक है, दस जनवरी, या दिनांक नहीं ऐसे नहीं लिख के केवल ये लिख देंगे। ठीक है, जिस तारीख को आप पत्र लिख रहे हैं उसको, फिर प्रिय मित्र और उसका नाम लिखना है यहाँ पर, और उसके बाद मधुर स्नेह यहाँ से लिखने के बाद और जिस भी तरीके से आपने नए वर्ष का स्वागत किया है वो यहाँ पर आप लिख देंगे। ठीक है, और लास्ट में एक बार फिर से नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए और यहाँ पर अप, तुम्हारा मित्र और यहाँ पर अपना नाम, इस तरीके से हम पत्र को लिखेंगे। तो दो क्वेश्चन थे जो आज की हमारी वर्कशीट में थे, हमने किया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। Thank you, thanks a lot.